Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे scaffolding के बारे में। scaffolding से रिलेटेड हम पांच डिफरेंट टॉपिक्स पे डिस्कस करेंगे। इसमें सबसे पहला है scaffolding कंपोनेंट, यानी scaffolding में क्या-क्या कंपोनेंट्स यूज़ होते हैं उसके बारे में जानेंगे। नेक्स्ट होगा हमारा types of scaffold, यानी scaffold कितने तरह के होते हैं, कंस्ट्रक्शन साइट पे किसी भी इंडस्ट्री में किस किस तरह के scaffold यूज किए जाते हैं, इसके बारे में जानेंगे। नेक्स्ट है हमारा टाइप्स ऑफ ब्रेसिंग, यानी ब्रेसिंग कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में जानेंगे। Types of clamp, clamp कितने प्रकार के यूज होते हैं scaffolding में, इसके बारे में जानेंगे। नेक्स्ट जानेंगे हम types of safety net, safety net कितने तरह के होते हैं जो हम साइट पे यूज़ करते हैं, इसके बारे में जानेंगे। तो इन पांच अलग-अलग टॉपिक पे जानेंगे इसके बारे में। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे what is scaffolding, यानी scaffolding क्या है। जब भी कोई आपसे scaffolding के बारे में पूछेगा तो सबसे पहले यही पूछ सकता है कि स्काफोल्ड किसे कहते हैं। तो देखिए, scaffolding को हम स्काफोल्ड या स्टेजिंग कहते हैं। ये एक टेम्प्रोरी स्ट्रक्चर है जो कि वर्कर्स को सपोर्ट करता है। जो भी वर्कर्स हैं जो काम कर रहे हैं, जो मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, तो वर्कर और मटेरियल को ये सपोर्ट करने के लिए एक स्ट्रक्चर होता है जो कि टेम्प्रोरी होता है। तो ये हम कहाँ यूज़ करते हैं? किसी भी कंस्ट्रक्शन में, किसी भी बिल्डिंग के रिपेयरिंग में, मेंटेनेंस में, अगर हमें हाइट पे काम करना है, एक हमें प्लेटफॉर्म चाहिए, तो वहाँ पे हम स्काफोल्ड इरेक्ट करते हैं। अब हम जानेंगे scaffolding में कौन-कौन से कंपोनेंट्स यूज़ होते हैं। scaffolding का जब भी हम इरेक्शन करते हैं तो क्या-क्या कंपोनेंट्स हमें चाहिए होते हैं। तो हम बॉटम से टॉप की तरफ जाएंगे। तो सबसे पहले हमारा है बेस प्लेट, सेकेंड है आपका सोल प्लेट, थर्ड है आपका स्टैंडर्ड, उसके बाद आपका आता है लेजर, उसके बाद आता है आपका transom, bracing, couplers, working platform, toe board, guard rail, guard rail में आपका आता है मिड रेल, टॉप रेल, उसके बाद आपका आता है लेडर, नेक्स्ट आपका आता है scaffolding प्लैंक, उसके बाद आता है आपका फॉल्स ऑपराइट, उसके बाद लास्ट में आता है आपको सेल्फ क्लोजिंग ड्रॉप बार। तो ये सारे कंपोनेंट्स हैं जो कि हम scaffolding में यूज़ करते हैं। अगर आपको इन सारे कंपोनेंट्स के बारे में पता नहीं है तो आप कमेंट करिएगा, इसके बारे में डिटेल में वीडियो बना दूंगा। अगर आप जानते हैं तो अच्छी बात है। आइए आगे शुरू करते हैं। नेक्स्ट है types of scaffold, यानी scaffold कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए, जनरली छः प्रकार के होते हैं। जब भी आपसे कोई इंटरव्यू में पूछता है तो आप बोल सकते हैं सिक्स टाइप्स के होते हैं। जिनमें सबसे पहले आपका स्टेटिक स्काफोल्ड, सेकेंड है आपका बर्ड केज स्काफोल्ड, थर्ड है आपका इंडिपेंडेंट स्काफोल्ड, फोर्थ है आपका कैंटिलीवर स्काफोल्ड, फिफ्थ है आपका हैंगिंग स्काफोल्ड और सिक्स्थ है आपका मोबाइल टावर स्काफोल्ड। तो ये सारे स्काफोल्ड है जो कि हम कंस्ट्रक्शन साइट पे यूज़ करते हैं। टाइप्स ऑफ ब्रेसिंग, यानी ब्रेसिंग कितने प्रकार के होते हैं। देखिए, हम ब्रेसिंग यूज़ क्यों करते हैं? जो भी स्काफोल्ड हम इरेक्ट कर रहे हैं उसको मोर स्टेबल करने के लिए, यानी ज़्यादा स्टेबल करने के लिए, बैलेंस करने के लिए हम ब्रेसिंग का यूज़ करते हैं। तो देखिए, टोटल चार तरह के होते हैं। एक्चुअली ये एक ही तरह के होते हैं, लेकिन जो इसका यूज़ करने का तरीका है, एंगल है, उसके अकॉर्डिंग इसको अलग-अलग नाम दिया गया है। तो इसमें सबसे पहला आपका है क्रॉस ब्रेसिंग, सेकेंड है आपका नी ब्रेसिंग, थर्ड है आपका स्वे ब्रेसिंग और फोर्थ है आपका प्लेन ब्रेसिंग। तो ये चार तरह के ब्रेसिंग होते हैं। नेक्स्ट है types of clamp. Clamp कितने तरह के होते हैं? तो ये टोटल छः तरह के होते हैं। क्लैंप हम क्यों यूज़ करते हैं? हम इसका यूज़ इसलिए करते हैं ताकि जो भी scaffolding के कंपोनेंट्स हैं उनको एक दूसरे से कनेक्ट कर सकें। तो ये एक तरह के कनेक्टर होते हैं। तो इसमें सबसे पहला आता है राइट एंगल, जिसे हम फिक्स क्लैंप बोलते हैं। इसका जो लोड बियरिंग कैपेसिटी होता है वो सिक्स टेन के जी होता है। सेकेंड है आपका स्वेबल, जिसे हम चालू क्लैंप बोलते हैं। इसका भी लोड बियरिंग कैपेसिटी सिक्स हंड्रेड टेन के जी होता है। नेक्स्ट है आपका स्लीव कपलर, जिसे हम बॉक्स क्लैंप भी बोलते हैं। इसकी लोड बियरिंग कैपेसिटी होती है फाइव हंड्रेड फिफ्टी के जी। नेक्स्ट है आपका लैडर क्लैंप, इसका भी लोड बियरिंग कैपेसिटी 550 के जी होता है। नेक्स्ट है आपका प्लान कॉपलर, जिसे हम जाली क्लैंप भी बोलते हैं। इसका लोड बियरिंग कैपेसिटी होता है 565 के जी। लास्ट है आपका बीम क्लैंप, जिसका लोड बियरिंग कैपेसिटी होता है 3000 के बी यानी 3000 के जी। चलिए अब जान लेते हैं Safety Net कितने तरह के होते हैं। वैसे Safety Net के बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप देख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं दो तरह के बताने वाला हूँ। सबसे पहला जो मैन को होल्ड करता है और जो सेकंड है मटेरियल को होल्ड करता है। तो उसको यूज़ के पर्पज़ से दो तरह से डिवाइड किया गया है। सबसे पहले मैन के लिए, सेकंड है मटेरियल के लिए। तो जो मैन का Safety Net होता है उसका जो होल होता है, जो मेस का होल होता है वो हंड्रेड एम एम होता है और जो रोप का डाया होता है वो एट एम एम होता है। और जो मटेरियल का मेस का होल होता है वो ट्वेंटी फाइव एम एम होता है और जो रोप का डाया होता है वो ट्वेल्व एम एम होता है। तो ये दो तरह के होते हैं। इसके बारे में डिटेल में मैंने वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक दे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप ज़रूर देख लेंगे। So thank you for watching, thanks.